हलो और वेल्कम टू दे शो टाइम अभी तक शेर शास सभी ने देख री होगी और देखने के बाद सबको पसंद भी खुब आई होगी तो जब इतनी पसंद आई है और इतनी ब्लॉग पस्टर हुई है तो क्यों ना आज इसी बारे में बात की जाए कहने का मतलब कुछ यू है कि गाईस ये तो हर कोई जानता है कि काफी टाइम बात से धार्त मलोतरा ने फाइनली एक सूपर डूपर हिट फिल्म दी है और OTT पर रिलीस के बावजूद भी मूवी ने खूब पैसे कमाए है लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि मूवी की स्टार कास ने मूवी में कितने पैसे कमाए चलिए हम आपको आज है बताते हैं आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शेशा मूवी की स्टार कास की सालरी कितनी रही गाइस कियारा अद्वानी जन्होंने फिर्म में दिंपल चीमा का क्रेक्टर प्ले किया था उन्हें साइन किया गया था चार करोर के बजट में सिदार्त मलोत्रा का साइनिंग अमाउंट था रूपीज 7 करोर वो प्लेड दे लीड, Captain Vikram Batra, in the movie The actor Pawan Chopra, who played the role of G.L. Batra Vikram Batra's father's signing amount was Rs. 50 lakhs The actor Shiv Pandit was paid Rs. 45 lakhs for playing the character of Lieutenant Sanjeev Jamal The actor Niketan Dhir got Rs. 35 lakhs for his role in the movie वहीं Anil Charanjeev, वो actor जिन्होंने नायब सुविदार बंसीलाल का रोल प्ले किया था उन्हें 25 लाग का signing amount offer किया था जो उन्होंने accept किया Heather का role play करने वाले मीर सरवर को भी 25 lakhs के amount के साथ मूवी में sign किया गया था वहीं last but not the least शताफिगर यानि वो actor जिन्होंने फिल्म में Lieutenant Colonel Yogesh Kumar Joshi का character play किया था उन्हें 20 lakhs के amount के साथ मूवी में sign किया गया था और मूवी का total budget था 50 का role तो कैसी लगी आपको यह information do tell us in the comment section we'll be back with another video till then you guys keep watching and do subscribe to the showtime